हेलो दोस्तों, मैं हूं chemical engineer Guru. आज मैं लेके आया हूं नया वीडियो। बहुत सारे हमारे फॉलोअर बोल रहे हैं सर Reliance Industry में सैलरी कितना मिलता है, आपने काम किया है Reliance Industry में तो सैलरी क्या होती है Reliance Industry अगर आप फ्रेशर लेवल पे ज्वाइन करते हो या एक्सपीरियंस लेवल पे ज्वाइन करते हो या कंपनी आपके कॉलेज में आके कैंपस करती है, कैंपस प्लेसमेंट करती है तो कितना सैलरी मिलता है, या ऑफ कैंपस जैसे अभी वॉक इन इंटरव्यू और कंसल्टेंसी के थ्रू अगर हम इंटरव्यू देने जाते हैं तो क्या सैलरी होती है। तो आज मैं बात करूंगा कि Reliance Industry कितनी सैलरी प्रोवाइड करती है, कितना परसेंट राइज देती है, आपको कितना डिमांड करना चाहिए ताकि आपका सिलेक्शन हो सके। ऐसा नहीं कि कुछ भी डिमांड करे। तो आज मैं आपको थोड़ा आइडिया दूंगा क्योंकि मैंने पाँच साल Reliance Jamnagar में काम किया था तो मुझे कितनी सैलरी हाइक मिली थी। तो आज मैं आपको कुछ बातें बताऊंगा जो आपको इंटरव्यू के बाद जब सिलेक्शन होता है तो आपको कितनी सैलरी एक्सपेक्ट करनी चाहिए ताकि आपका सिलेक्शन हो सके। तो ये सब बातें जानने के लिए हमारे वीडियो को अंत तक देखते रहिए तो आपको थोड़ा आइडिया लग जाएगा। देखिए, पहले मैं बात अपनी करता हूँ, मैं जो है मुझे कितना हाइक मिला था जब मैं Reliance Industry ज्वाइन किया था, तो मुझे 38 या 40% के आसपास राइज मिला था। जो मेरे करंट सीटीसी था उससे 40% के आसपास आपको राइज मिला था विथ पीएलआई, पीएलआई के साथ। पीएलआई छोड़ दीजिए तो 30% के आसपास आपको राइज दिया था। रिलायंस जो आप लोगों को अगर कैंपस में आके अगर कैंपस करती है, किसी भी कॉलेज में आके अगर आपको कैंपस करती है तो जो फ्रेशर रहते हैं उनको जो सैलरी प्रोवाइड कर रही है आपको 8.5 से लेके 10 लाख के आसपास अभी जो दे रही है सैलरी। कॉलेज में अगर आती है, अगर कॉलेज से अगर आपका सिलेक्शन होता है तो, अदरवाइज अभी जो वैकेंसी निकाला था जीईटी लेवल पर उन लोगों को भी साढ़े सात से दस लाख के बीच सैलरी प्रोवाइड कर रही है। अभी आप पूछोगे कि सैलरी के अलावा और क्या फैसिलिटी देगी। देखिए वहाँ टाउनशिप है तो टाउनशिप सभी को नहीं मिल रहा है, उसका अपना खुद का भी जामनगर में बहुत सारा घर है, तो अगर अगर खाली रहेगा तो आपको प्रोवाइड करेगी। बाकी आप समझ लीजिए अगर आपको कॉलेज से आपका अगर सिलेक्शन हुआ है, अदरवाइज अगर आपका सिलेक्शन जिस तरह भी वैकेंसी निकली थी कुछ दिन पहले उसके थ्रू हुआ है तो भी आपका सैलरी अच्छा खासा सैलरी रिलायंस आपको एज ए स्टार्टिंग 5 लाख से अबव सैलरी आपको देगी अगर ऑफ कैंपस अगर आपका सिलेक्शन हुआ है। ये जो सैलरी मैंने अभी बताया वो जो सैलरी था वो बीटेक Chemical के लिए था। अभी आप सर पूछोगे कि ये एक फ्रेशर लेवल पे था। अब मैं बात करूंगा डिप्लोमा फ्रेशर लेवल पे। अभी देखिए डिप्लोमा का भी बहुत रिलायंस ने बहुत सारे कैंपस किए हैं जहां पे उन लोगों को साढ़े चार लाख से अबव सैलरी प्रोवाइड कर रही है।
ठीक है। तो डिप्लोमा Chemical वाले को भी अच्छा खासा पैकेज दे के फ्रेशर लेवल पर कंपनी हायर कर रही है, ये चीज़ तो मैंने फील किया है पर्सनली, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखो एक्सपीरियंस है, अभी जो एक्सपीरियंस लेवल पे निकला था कि एक साल, दो साल, तीन साल अगर एक्सपीरियंस है तो कितना, देखिए एक्सपीरियंस वाले का जो है ना सैलरी वो करंट सीटीसी पे डिपेंड करता है। अगर आपका सीटीसी अगर तीन लाख है तो वो आपको थर्टी से फोर्टी परसेंट या फिफ्टी परसेंट, एक लड़का को तो मैंने देखा कि डबल पैकेज, एक डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल हमारे फॉलोअर है जो Reliance Industries अभी ज्वाइन करने वाले हैं या ज्वाइन कर लिए होंगे वो मुझे पता नहीं, उन्होंने बताया था कि वो बैंगलोर में डिप्लोमा मैकेनिकल था, वो डिप्लोमा सॉरी डिप्लोमा मैकेनिकल था, उसको हंड्रेड परसेंट राइज दिया। तो जिसका कम पैकेज अगर रहता है ना, कम पैकेज अगर आपका है तो रिलायंस आपको चाहेगी तो हंड्रेड परसेंट राइज दे के, जैसे आपका तीन लाख है तो उसको छः लाख विथ पीएलआई आपको प्रोवाइड की थी। वो डिप्लोमा मैकेनिकल था जिसका सोलर प्लांट में अभी सिलेक्शन हुआ है, तो लेकिन उसको टाउनशिप प्रोवाइड नहीं कर रही है। मैं क्लियरली बोल रहा हूँ भैया, अभी टाउनशिप किसी को रिलायंस प्रोवाइड नहीं कर रही है। तो आपको सबसे अच्छा है क्या ना, अभी जितना से ज़्यादा से ज़्यादा आप हाइक मांग ले उनसे, अगर आपको अच्छा हाइक दे देता है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि वहाँ थोड़ा ग्रोथ इंक्रीमेंट तो सब जगह कम है, वहाँ भी थोड़ा स्लो है। इसलिए अगर स्टार्टिंग में अगर आपको अच्छा खासा हाइक मिल जाता है तो आप वहाँ पे तीन साल, चार साल, पाँच साल निकाल सकते हैं। अदरवाइज अगर आपको Opportunity मिल रहा है, अगर जामनगर लोकेशन में, अगर प्लांट में लोकेशन में अगर आपको Opportunity मिल रहा है तो बहुत बड़ी बात है, क्योंकि जामनगर में अगर आपको सोलर, चलिए अभी सोलर का रिक्वायरमेंट है, सोलर के अलावा अगर प्रोसेस में, refinery में अगर आपको Opportunity मिलता है तो वहाँ आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, बहुत कुछ। अगर मैकेनिकल है, इलेक्ट्रिकल है, इंस्ट्रूमेंट है, कोई भी डिपार्टमेंट अगर थोड़ा देखो, अगर स्टार्टिंग में कम पैसा भी मिल रहा है, लेकिन रिलायंस का अगर ठप्पा अगर आपको लग गया ना एक बार, और वहाँ आप किसी भी refinery प्लांट में अगर आपने काम कर लिया, चाहे मैकेनिकल है, इलेक्ट्रिकल है, इंस्ट्रूमेंट है, तो आपका प्रोफाइल बहुत अच्छा हो जाएगा। ये चीज़ मैं फील कर रहा हूँ, मैंने वहाँ पे पाँच साल निकाला तो मेरा प्रोफाइल एक अच्छा बना। तो आप सैलरी तो देखिए, चलिए ठीक है, सैलरी तो बहुत ज़रूरी है, पैसा है तो सब कुछ है। तो मैं यही बोलूँगा इस वीडियो में कि सैलरी जो है आपका करंट सीटीसी पे भी डिपेंड करेगा। अगर कैंपस में आती है तो मैंने आपको बता दिया। बाकी आप स्टार्टिंग में अगर आपका सिलेक्शन होता है, किसी भी लेवल पर सिलेक्शन होता है, तो जो आपका करंट सीटीसी रहेगा उससे आप 40 परसेंट फिफ्टी परसेंट हाइक मांगिए। बाकी वो डिपेंड करता है वो कितना देगा, लेकिन आपको एक बार में स्टार्टिंग में मांग बैठना है। अगर आपको जाना है ठीक है तो ठीक है, लेकिन एक चीज़ याद रखिए, रिलायंस में डिडक्शन बहुत ज़्यादा है। आपको पीएलआई तो पहले कटेगा जो चीज़ मैंने बताया, उसके बाद बहुत सारा वहाँ डिडक्शन है। सैलरी आपको दिखेगा बहुत ज़्यादा कि मेरा सात लाख आठ लाख का पैकेज है, लेकिन जब आप हाथ में इन हैंड सैलरी बहुत कम आता है, क्योंकि वहाँ सैलरी में दिखाता सीटीसी में बहुत ज़्यादा है, लेकिन बाद में बहुत कम आपको इन हैंड आएगा। जो मैंने फील किया है, जो वहाँ काम कर रहे हैं उन्हें पता है। वही बाकी वही सीटीसी पर आप गुजरात साइड इधर अगर आप दहेज साइड Industry में जॉब करेंगे ना तो आपको लगेगा कि इतना सीटीसी में इतना आ रहा था, वहाँ उतना कम आ रहा था, तो वहाँ डिडक्शन बहुत ज़्यादा है। तो जब भी आपको ऑफर लेटर मिलता है तो वहाँ पे एचआर से आप भैया सब कुछ क्लियर कर ले कि मुझे इन हैंड कितना सैलरी आएगा, ये डिडक्शन है डिडक्शन आपको समझ में नहीं आएगा, दिखाएगा बहुत कुछ, लेकिन जब आप इन हैंड सैलरी आएगा तब पता चलेगा कि आपका सैलरी इतना कम है। लेकिन फैसिलिटी भी रिलायंस में आप देखिएगा तो आपको मेडिक्लेम अच्छा खासा मेडिक्लेम मिलता है, आपको टर्म प्लान अच्छा मिल जाता है। अगर रहने को अगर दे दिया ना भाई तो बहुत अच्छा है रिलायंस में। तो अभी सबको नहीं दे रहा है, तो आपका सिलेक्शन होने के बाद ऑफर लेटर मिलने के बाद एक्सेप्ट करने से पहले तो ये सब चीज़ बातों का ध्यान रखें। तो चलो भैया जी एक चीज़ तो समझ लीजिए, रिलायंस में सिलेक्शन होना भी बहुत बड़ी बात है, वहाँ से छोड़ना भी बहुत बड़ी बात है अगर आप जामनगर लोकेशन में पहुँच जाते हैं तो। बाकी देखिए रिलायंस में सीखने को बहुत कुछ मिलता है, क्योंकि वहाँ जो सिस्टम है, मैं बार बार यही बोलता हूँ, वहाँ जो सिस्टम है, वहाँ जो प्रोसेस है, वो दुनिया की सबसे बड़ी रिफाइनरी एक लोकेशन में जामनगर में, बाकी लोकेशन पे भी बड़ी है, लेकिन वहाँ का जो सिस्टम है, वहाँ का जो प्रोसेस है, वो world number one system process follow करती है। सैलरी देखिए, रिलायंस को अगर आपकी आपकी ज़रूरत है तो वो सैलरी नहीं देखती। अगर उसको लगा कि आप बंदे में है दम, तो आपको जितना मांगोगे उतना सैलरी पर आपको उठा लेगी। लेकिन अभी जो है ना थोड़ा दिक्कत है, अभी आपको फोर्टी परसेंट ज़्यादा राइज आपको नहीं देती है। लेकिन आप एक चीज़ याद रखिए, अगर आपको Opportunity मिलती है रिलायंस में, ठीक है, अगर आप लगता है मेरा ड्रीम कंपनी था तो मैंने भी ज्वाइन किया, फिर मुझे Opportunity मिलेगी रिलायंस में तो मैं डेफिनेटली रिलायंस में एक बार ज़रूर जाऊंगा जॉब करने के लिए। और खासकर जामनगर लोकेशन तो बहुत अच्छा लोकेशन है, और टाउनशिप तो भैया औसम है। टाउनशिप का मैंने अलग से एक वीडियो बना के रखा हूँ, टाउनशिप के बारे में क्या है अच्छा, क्या वहाँ पर अगर आपको Opportunity मिल जाती है तो लाइफ सेट है, फैमिली के लिए बहुत अच्छा है। ठीक है, वहाँ पे सेविंग भी बहुत है अगर आपको टाउनशिप में अगर Opportunity मिल जाती है तो रहने का। लेकिन अभी इतना वैकेंसी है, इतना रिक्रूटमेंट निकल रहा है तो टाउनशिप में जगह ही नहीं है तो कहाँ से आपको घर देगा। ठीक है, जामनगर भी सिटी अच्छी है, वहाँ भी बहुत महंगा सिटी नहीं है, वहाँ भी आप रह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। वहाँ भी आपको आठ हज़ार दस हज़ार के अंदर में आपको फैमिली का अच्छा मिल जाएगा। सिटी बहुत बड़ी नहीं है जामनगर, लेकिन अच्छा जगह है, आप सेटल हो सकते हैं। जैसे मैंने भी रहा, एक साल वहाँ रहा, फिर मैं टाउनशिप में रहा। बाकी सैलरी का देखिए, सैलरी का यही है। अभी देखिए आई I T I level पे आप पूछोगे तो I T I level पे भी सैलरी है, लेकिन आपका देखिए मेन में डिप्लोमा केमिकल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, ये जो वीडियो है सबके लिए, चाहे मैकेनिकल हो, इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट हो, सबका जो सैलरी है ना वही आप करेंट सीटीसी पे डिपेंड करिएगा। अगर आप फ्रेशर हैं, फ्रेशर हैं तो फ्रेशर लेवल पे भी आपको अच्छा खासा, अगर कॉलेज में अगर आ, आके आपका अगर सिलेक्शन होता है तो आपको अच्छा खासा पैसा मिल जाता है, ये सबसे बड़ी बात है। लेकिन आपको जो है ना, अगर आप एक्सपीरियंस लेवल पर, जैसे अभी सोलर के लिए अच्छा खासा रिक्रूटमेंट हो रहा है, सोलर के लिए अच्छा खासा रिक्रूटमेंट हो रहा है, तो सोलर के लिए जो करंट सीटीसी है उससे अच्छा खासा थर्टी से फोर्टी, फोर्टी परसेंट राइज। लेकिन आप एक चीज़ याद रखिएगा, आपको जो हाइक मिल रहा है विथ पीएलआई हाइक मिल रहा है कि विदाउट पीएलआई हाइक मिल रहा है, ये चीज़ आप एक बार होने के बाद क्लियर कर लीजिएगा। कोशिश यही कीजिएगा, मेरा सजेशन यही है कि विदाउट पीएलआई अगर आपको 35 परसेंट राइज मिलता है तो बहुत अच्छा है। विदाउट पीएलआई, पीएलआई को हटा के अगर 35 परसेंट राइज ले लीजिए आप, उसके बाद जो पीएलआई होगा 10 परसेंट, पाँच परसेंट, आठ परसेंट जो होगा वो चलेगा। लेकिन कोशिश कीजिए आप, मेरा सजेशन यही रहेगा, अगर विदाउट पीएलआई 35 परसेंट, फोर्टी परसेंट राइज मिल गया तो आप आंख बंद करके ज्वाइन कर लीजिए। उसके बाद पीएलआई छोड़ दीजिए, क्योंकि डिडक्शन के बाद आपका सैलरी हाथ में बहुत कम आएगा, क्योंकि पीएलआई आपका एक लाख डेढ़ लाख जो है वो हट जाएगा उसके बाद। इसलिए मैं बोलता हूँ कि कोशिश कीजिए विदाउट पीएलआई आपको 30 से 35 या 40 परसेंट राइज मिल गया तो आंख बंद करके आप ज्वाइन कीजिए। लेकिन स्टार्टिंग में कोशिश कीजिए, मैं बार बार एक ही बात बोलता हूँ, स्टार्टिंग में कोशिश कीजिए भैया अच्छा खासा पैसा ले लेने का, बाद में फिर धीरे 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 ग्रोथ होता है। लेकिन जामनगर में होता है या कहीं भी रिलायंस का कहीं भी सब जगह एक ही इंक्रीमेंट, सब जगह यही है, सैलरी का स्ट्रक्चर सब जगह यही है। अगर फ्रेशर लेवल पे हायर करती है तो बाकी इंक्रीमेंट भी पूरा रिलायंस का सब जगह एक ही जैसा आता है, तो कोई अलग नहीं है कि आप यहाँ इस लोकेशन पे ज्वाइन कर रहे हैं तो ऐसा है, उस लोकेशन पे ज्वाइन कर रहे हैं तो ऐसा है। ठीक है, तो मेरा ये वीडियो इसी के लिए था, रिलायंस का सैलरी में क्या क्या सैलरी मिलता है, क्या मिलता है। तो मैं लोगों को यही बोलता हूँ कि रिलायंस बहुत अच्छी कंपनी है, बाकी आप वहाँ का Working Culture सब बहुत अच्छा है, सिस्टमेटिक सब कुछ है। मैंने भी ज्वाइन किया, अच्छा काम किया, मैंने भी बहुत कुछ सीखा रिलायंस में। मैं वेट कर रहा हूँ उस दिन जिस दिन मुझे दोबारा मौका मिली फिर मैं दोबारा वहाँ जाके ज्वाइन करूँ और सेटल हो जाऊँ। अगर टाउनशिप मिल जाएगा तो जाके मैं सेटल हो जाऊँगा। तो चलिए, हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को देखिए, हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हाँ, मैं लास्ट में ये बोलूँगा कि सैलरी के अलावा आपको फैसिलिटी क्या-क्या दे रही है ये चीज़ क्लियर कर लीजिएगा, मेडिक्लेम क्लियर कर लीजिएगा, रहने का आपको प्रोवाइड करेगी कि नहीं ये भी क्लियर कर लीजिएगा। उसके बाद आपको टाउनशिप मिलेगी कि नहीं मिलेगी ये भी क्लियर कर लीजिएगा, आपका पीएलआई कितना है ये भी क्लियर कर लीजिएगा, टाउनशिप अगर मिलेगा तो कब तक मिलेगा ये भी क्लियर कर लीजिएगा, आपका जॉब परमानेंट जॉब है कि टेम्प्रोरी जॉब है, कॉन्ट्रैक्ट पे तो नहीं जा रहे हैं आप। ऑफर लेटर में ये चीज़ क्लियरली पढ़ लीजिएगा, ऑफर लेटर एक्सेप्ट करने से पहले कॉन्ट्रैक्ट में नहीं जाने का, परमानेंट पे मिलता है तो बहुत अच्छा है। उसके बाद आपको टाउनशिप मिलेगा या नहीं मिलेगा, लाइफ टाइम नहीं मिलेगा या एक साल दो साल के बाद मिलेगा, ये चीज़ भी आप स्टार्टिंग में एचआर से जब होता है तो आप क्लियर कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए हमारा वीडियो देखते रहिए। हमारा।